2017-18 में मैंने ये खेत तलाई खुदाई। खेत तलाई के बारे में हमारे एग्रीकल्चर सुपरवाइज़र ने हमें ट्रेनिंग दी थी, इसके बारे में बताया था। इनकी बातों से मोटिवेट होके हमने ये खुदाने का निश्चय किया। उसके बाद में बारिश हुई, बारिश में हमारे इसमें पानी भर गया तो हमने इंजन सिस्टम लगाया और ये सिंचाई शुरू की। तो कई वर्षों बाद में इस मौसम में हमें इस खेत में हरियाली देखने को मिली। इससे हमें बहुत अच्छा लगा। इससे पशुओं को पानी भी मिल जाता है या और वहाँ चारा भी जनरेट हो जाता है। ये भी हमारे जानवरों के लिए एक अच्छा फ़ायदा मिला हमें। इस गर्मी में पशुओं को पानी पिलाना भी हमारे लिए बहुत दिक्कत हुआ करती थी। अब आराम से पशु इसके अंदर जाके पानी पी सकते हैं और इसमें जो पानी निकालते हैं उसे हम फोडर जनरेट करके पशुओं को खिलाते हैं।
हमारे ग्राम सेवक जी यहाँ मीटिंग ली। मीटिंग के अंदर हमें ये सलाह दी कि भाई ये खड़ा करवाओ तुम, इनसे तुम्हारे को फ़ायदा होगा। किसान हो, खेती के लायक अगर पानी इकट्ठा हो जाएगा तो तुम्हारी ये खेती हो जाएगी और जीरा पा दोगे। इसी हिसाब से हमने ये खड़ा करवाया साहब के कहने से। गई साल तो हमारा अच्छा जीरा ठीक था, पानी से फुल भर गया था। कम से कम नब्बे अस्सी अस्सी नब्बे हज़ार का जीरा हुआ और इस साल भी मुझे अंदाज़ है कि चालीस पचास हज़ार का तो होगा ही। पानी इकट्ठा कम हुआ, इसलिए जीरा की पैदावार थोड़ी कम।
हमारे बाजू में जो खेत तलाई की थी और मैंने वहाँ पे जाकर के देखा कि वहाँ पे खेत तलाई करके उन्होंने अच्छी खासी फसल ली और इनकम की उन्होंने। तो मेरा भी मन हुआ कि मेरे खेत में मैं एक खेत तलाई बनाऊँ और कुछ आमदनी के स्रोत करूँ। उस हिसाब से फिर मेरे खेत में खेत तलाई करने के लिए ग्राम सेवक जी आकर के मीटिंग की तो मैंने ग्राम सेवक जी को बोला कि मेरा भी एक खेत में फार्म भर दो खेत तलाई के लिए। तो उन्होंने मेरा फार्म भर करके खेत तलाई का काम चालू करने के लिए बोला, मैंने खुदाया। हमारे को गवर्नमेंट अच्छा खासा फ़ायदा दे रही है, उससे हमारे को और ज़्यादा खुशी हुई। और मैं समझता हूँ कि अब की बार मेरा फसल में तीन चार क्विंटल जीरा हो गया तो भी मेरे को सत्तर अस्सी हज़ार घर बैठे अच्छी खासी फसल और अच्छी खासी इनकम हो जाएगी। तो सर कैसा है कि अब की बार मैं मेरा खेत तलाई को और ज़्यादा मोटा करके और ज़्यादा चौड़ा करके अच्छी खासी फसल लेने का मतलब निश्चय किया हूँ कि और इसको बड़ा करूँगा और जो मेरे दूसरे खेत खाली पड़े हैं उसको भी मैं हरे भरे करके रखूँगा ताकि आने वाले समय में मेरा अच्छा खासा आमदनी हो और अच्छी खासी खेती हो।